नमस्कार, आप देख रहे हैं TNP News और मैं आपके साथ हूं चंदा यादव। कर्नाटक में कांग्रेस को बहुमत मिलती है तो सिद्धारमैया और डीकेएस के बीच शीर्ष पद के लिए लड़ाई तेज हो जाएगी। एक कांग्रेस विधायक कहते हैं कि सिद्धारमैया ज्यादा अनुभवी और वरिष्ठ नेता हैं, उनके पास सरकार चलाने का अनुभव है, जबकि डीके शिवकुमार चुनौती देने वाले नेता हैं और सोनिया गांधी की बात सुनते हैं। सिद्धारमैया साल 2013 से लेकर साल 2018 तक कर्नाटक के मुख्यमंत्री का पद संभाल चुके हैं। बता चले डीके शिवकुमार कनकपुरा सीट से लगातार आठ बार विधायक रह चुके हैं। शिवकुमार का राज्य का मुख्यमंत्री बनने का सपना बेहद पुराना है। हालांकि अंतिम निर्णय आला कमान का ही होगा। कर्नाटक विधानसभा चुनाव 2023 की जारी मतगणना के रुझानों में कांग्रेस ने स्पष्ट बहुमत हासिल कर लिया है। चुनाव आयोग के मुताबिक कांग्रेस 114 सीटों पर आगे है। इसी बीच सूत्रों के हवाले से बड़ी खबर सामने आ रही है कि पूर्ण बहुमत की सूरत में सिद्धारमैया ही मुख्यमंत्री बनेंगे। साथ ही सभी विधायकों को प्रमाण पत्र लेने के बाद बेंगलुरु आने के निर्देश दिए गए हैं। कांग्रेस नेता और राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री सिद्धारमैया वरुणा ने बीजेपी के मंत्री वी समोत्रा वी सोमन्ना के आगे चल रही हैं। कांग्रेस के वरिष्ठ नेता सिद्धारमैया ने कहा कि कर्नाटक में हम अपने दम पर सरकार बनाएंगे। उन्होंने मैसूर में मीडिया से बातचीत में कहा कि कांग्रेस 120 से अधिक सीटें जीतेगी। कर्नाटक विधानसभा चुनाव को लेकर वोटों की गिनती जारी है। वहीं इस वक्त रुझान कांग्रेस की तरफ है और कांग्रेस 114 सीटों की बढ़त से आगे चल रही है। यही वजह है कि अब कांग्रेस नेता सचिन पायलट अपनी खुशी जाहिर करते हुए नजर आ रही हैं। इस मौके पर सचिन पायलट ने कहा, पूरा बहुमत हमारे साथ है, लोगों ने हमें मौका दिया है। कई तरह के दुष्प्रचार हुए, लेकिन हमने नारा दिया और उसे जनता ने स्वीकार किया। उन्होंने आगे कहा कि जिस तरह का कैंपेन हमने किया था, जो मुद्दे थे उस पर हमने फोकस किया। सारी अटकलों को खारिज करते हुए जनता ने कांग्रेस को बहुमत दिया है। मध्य प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री कमलनाथ ने कर्नाटक विधानसभा चुनाव के नतीजों के रुझानों पर टिप्पणी की है। उन्होंने कहा, कांग्रेस निश्चित रूप से सरकार बना रही है, लेकिन बीजेपी विधायकों की खरीद फरोख्त की कोशिश करेगी। उसने हमेशा ऐसा ही किया है, शुरुआत मध्य प्रदेश से की है। मुरैना में पत्रकारों से बातचीत के दौरान कमलनाथ ने कहा, कर्नाटक में कांग्रेस लगातार बढ़त बनाए हुए है। यह निश्चित है कि कांग्रेस की सरकार बनेगी। बीजेपी की यह कोशिश रहेगी कि वे अन्य दलों से मिलकर खरीद फरोख्त का सौदा करें, क्योंकि भाजपा ने हमेशा ऐसा ही किया है। उधर aamaadmiparty के नेता और राज्यसभा सांसद raghavchadha और एक्ट्रेस parineeti chopra की आज सगाई होने जा रही है। हालांकि दोनों की तरफ से आधिकारिक रूप से सगाई को लेकर ऐलान नहीं किया गया है, लेकिन जब दोनों एक साथ मुंबई से दिल्ली आए तो उनके फैंस यकीन हो गया कि राघव और परिणीति अब सगाई कर ही लेंगे। इसलिए अब दोनों की सगाई समारोह के जश्न में रंग जमाने के लिए ढोल नगाड़े तैयार हो चुके हैं। बता चले, राघव और परिणीति अपने प्रोफेशनल लाइफ में काफी सफल हैं और दोनों ही नाम के साथ पैसे भी कमा रहे हैं। वहीं दोनों की सगाई में शामिल होने के लिए Priyanka Chopra दिल्ली पहुंच चुकी हैं। भारतीय कुश्ती संघ के प्रमुख और बीजेपी सांसद बृजभूषण सिंह के खिलाफ महिला पहलवानों के यौन उत्पीड़न की शिकायतों पर केस दर्ज करने के बाद विशेष जांच समिति बना दी गई है।
दिल्ली पुलिस ने विशेष अदालत में दाखिल स्टेटस रिपोर्ट में यह जानकारी दी है। Additional chief metropolitan magistrate Harjeet Singh Jaspal के सामने लोक अभियोजक अतुल श्रीवास्तव ने बताया, मामले की गंभीरता को देखते हुए एसआईटी बनाई गई है। उन्होंने आग्रह किया कि मामले को देखते हुए रिपोर्ट को किसी से साझा नहीं किया जाना चाहिए, इसलिए पुलिस ने सीलबंद लिफाफे में रिपोर्ट दाखिल की है। अगली सुनवाई अब 27 मई को होगी। केंद्रीय जांच ब्यूरो ने एक्टर शाहरुख खान से 25 करोड़ रुपए की रिश्वत मांगने के आरोप में आईआरएस अधिकारी समीर वानखेड़े और चार अन्य लोगों के खिलाफ मामला दर्ज किया है। सूत्रों के मुताबिक कथित तौर पर समीर ने 2021 के कथित ड्रग जब्ती मामले में शाहरुख के बेटे आर्यन खान की मदद करने के लिए कहा था। सीबीआई ने मुंबई, दिल्ली और कानपुर में उनतीस परिसरों में तलाशी ली है। सीबीआई ने यह भी आरोप लगाया है कि वानखेड़े एनसीबी के दो पूर्व अधिकारियों और कुछ निजी कर्मचारियों ने 25 करोड़ की मांगी गई रिश्वत में से 25 लाख रुपए पहले ही वसूल कर लिए थे। उधर देश में कोरोना के मामले में गिरावट आई है। बीते 24 घंटे में देश में कोरोना के 1223 नए मामले सामने आए हैं, जो कि बीते दिनों के मुकाबले कम आंकड़ा है। इससे साफ है कि देश में कोरोना का संक्रमण नियंत्रण में है। साथ ही देश में कोरोना के कुल मामले सोलह हो गए हैं। 12 मई को देश में 1580 लोग कोरोना से संक्रमित हुए थे। अब ताजा आंकड़ों से साफ है कि कोरोना के नए मामले में गिरावट आ रही है। दूसरी तरफ कुल एक्टिव मामले भी कम हो रहे हैं। इसी के साथ इस बुलेटिन में मेरे साथ इतना ही। नमस्कार।